हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान रुचि में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज हम बनाने जा रहे हैं साबूदाने के पापड़। आज हमने सुबह सुबह ही साबूदाना पका लिया है। ये देखिए हमारा साबूदाना पकने वाला है और होली के अब ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं, बहुत जल्दी होली आने वाली है तो हमने सोचा थोड़े थोड़े करके पापड़ बनाए जाएँ ताकि हम बना लें, क्योंकि अभी हमने एक दिन भी पापड़ नहीं बनाए हैं। आज हम साबूदाने के पापड़ बनाएँगे, फिर आलू के बनाएँगे, चिप्स बनाएँगे और जो भी होगा थोड़ा थोड़ा सा सब कुछ बनाएँगे दोस्तों। अभी छत पूरी तरह से मेंटेन नहीं है तो देखिए हमने नीचे चादर बिछा लिया है ताकि हमारे पापड़ ख़राब ना हो और ऊपर से हमने पॉलीथीन डाल ली है। अब इसी पे हम पापड़ बना रहे हैं। आज हमने बहुत सारे काम किए हैं दोस्तों। पहले हमने पापड़ बनाए हैं, फिर कपड़े धोए हैं बहुत सारे। कपड़े भी आज इकट्ठे हो गए थे, तीन चार दिनों के थे, बच्चों के भी कपड़े थे, तो आज हमने पूरा धुल लिया है। सवेरे ग्यारह बजे हमारा ये सारा काम हो चुका है, जो कपड़ों का था और पापड़ बनाने का, ये हमने कर लिया है सुबह जल्दी। और अब हमारे पापड़ में आधी धूप भी लग चुकी है, तो इसलिए हम आए हैं छत पे, थोड़े थोड़े से कपड़े फैला देंगे और अपने पापड़ पलट देंगे, क्योंकि ये पल, पापड़ हमारे एक तरफ से सूख चुके हैं और दूसरी तरफ से भी हमें इनको सुखाना है। तो अगर हम इनको पलटेंगे नहीं तो इनको सूखने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो इसलिए हम पलट देंगे ताकि ये हमारे जो पापड़ हैं ये जल्दी से सूख जाएं। इसके अलावा भी हमें अभी बहुत सारे काम करने हैं दोस्तों, इसलिए हम आज बिल्कुल भी फ्री नहीं हो पाए हैं और जल्दी जल्दी ही करने की कोशिश कर रहे हैं कि सारे काम जल्दी से हो जाएं। तो देखिए हमारे पापड़ आधे सूख चुके हैं, इसी तरह से हम इसको पलट देंगे और एक ही दिन में ये हमारे पापड़ बनकर तैयार हो जाएंगे। ये हमारे साबूदाने के पापड़ हैं, बहुत ज़्यादा पतले पतले से बने हैं तो इसलिए जल्दी से ये सूख जाएंगे। और इसके बाद अभी हमें और भी ढेर सारे काम करने हैं। हमारे पास मटर रखा है, उसको भी हम अभी दाल बनाएंगे, दरेंगे दोस्तों, क्योंकि ये मटर काफ़ी दिनों से रखा हुआ था। हमने कल इसको धूप में डाला था और धूप में डालने के बाद आज हम इसको दर लेंगे, दाल बना लेंगे। ये देसी मटर है जिसकी दाल बनती है दोस्तों, ये बड़ा वाला मटर नहीं है, ये देसी है, इसको कहते हैं कबली मटर। तो ये वही है, ये हमारी मम्मी ने हमको दिया था, काफ़ी दिन पहले दिया था और ये हमारे पास रखा हुआ था, तो कल हमने इसको धूप में डाला था, आज हम इसकी दाल बना रहे हैं। हमारी चाची सास भी हैं हमारे साथ, वो भी हमारी हेल्प कर रही हैं दाल निकालने में, तो हम दोनों लोग मिलकर दाल निकालेंगे।
सबके यहाँ बहुत तेज़ी से काम चल रहा है, सभी लोग काम में लगे हुए हैं क्योंकि इस टाइम होली का समय है और सब लोग बिज़ी हैं, लोग अपने अपने काम में लगे हैं। तो मैंने सोचा कि ये मटर भी हम सुरक्षित रख देते हैं, इधर उधर रखा था और ये इतना पुराना मटर हमारा हो गया था, लेकिन शुक्र है कि इसमें कीड़ा नहीं लगा था दोस्तों। अभी तक हमारा मटर पूरी तरह से सेफ़ है, लगभग ये सात आठ महीने से ऐसे ही बंधा हुआ रखा था। तो ये देखिए हम अपने घर पे ही चकिया में दाल दर रहे हैं। ये दरतिया है, इसको दरतिया कहते हैं, आप लोगों ने शायद देखा होगा इसको। इसी में दाल भी दरते हैं, मटर की दाल भी दरी जाती है, चने की दाल है, मसूर है, उड़द है, सब कुछ इसमें दर लेते हैं हम लोग। और इसमें चावल भी पीसा जाता है दोस्तों। जब करवा चौथ आती है तो हम लोग घर पर ही इसी में चावल वगैरह भी पीस लेते हैं। ये हमारी चाची सास है तो ये भी हमारी हेल्प करा रही हैं। थोड़ी थोड़ी देर पे हम दोनों लोग मिलके दाल निकाले ले रहे हैं। कभी कभी इसको चलाना होता है दोस्तों तो बहुत ज़्यादा कठिन काम लगता है। जो काम बराबर हम करते रहते हैं उसमें इतनी थकान नहीं लगती, लेकिन जो काम कभी-कभी करते हैं उसको थोड़ी देर करने के बाद ही बहुत ज़्यादा थकावट सी आ जाती है। एक बार हमने इसको पूरी तरह से दर लिया है, लेकिन एक बार में ये मटर हमारा अभी पूरी तरह से दाल में नहीं बदला है। और अब दोबारा जब हमने इसको धुला है तभी ये दाल बनी है। तो देखिए हम इसको सूप की मदद से साफ़ कर रहे हैं। आप लोगों ने सूप तो देखा ही होगा, इसी से हम लोग चावल साफ़ करते हैं और इसी से हम अपने ये मटर की दाल को भी साफ़ कर लेंगे। इस तरह से ये हमारी दाल जल्दी से साफ़ हो जाएगी और अब हम इसको किसी डिब्बे में भरकर भी रख देंगे। अब ये हमारी दाल सुरक्षित हो हो जाएगी। जब हमको खाना होगा, बनाना होगा तो हम ये साफ़ सुथरी दाल बना लिया करेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि कितना इसमें कूड़ा है। ये भूसी है सारी इसी मटर की जो निकली हुई है, जो निकलती है मटर से। तो इसको सूप की मदद से ही हम लोग साफ़ करते हैं। और ये दाल हमारी अच्छी अच्छी से निकल के बाहर आ गई है। और ये जितना, जितनी भूसी निकलेगी वो हम अपनी गाय को दे देंगे। हमारे चाचा के यहाँ गाय भी पली हुई है। तो ये सारी जो मटर की भूसी निकलेगी ये सब गाय को डाल देंगे। और आप लोग देख रहे होंगे पीछे बहुत सारा सामान बिखरा पड़ा है। ये त्यौहार का सीज़न चल रहा है, इसलिए साफ़ सफाई चल रही है, बहुत ज़्यादा काम चल रहा है इस समय। इसी वजह से आपको ये सारी चीज़ें दिखाई दे रही होंगी दोस्तों, क्योंकि सब लोग अपने अपने काम में ही लगे हुए हैं। और ये देखिए हमारी दाल बनकर रेडी है, कितनी फ्रेश फ्रेश दाल लग रही है।
इसको हमने सूप की मदद से साफ़ कर लिया है। अब देखिए, ये ऐसे लग रही है कि जैसे कि मार्केट की हो। हम लोग आए हैं शाम के समय छत पे। आयुष्मान अपनी पढ़ाई कर रहे थे तो हमने सोचा हम भी देखते हैं कि आयुष्मान क्या पढ़ रहे हैं। तो हम सब लोग छत पे आए हैं और ये अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, इनके पापा इनसे क्वेश्चन कर रहे हैं और ये उसी का आंसर दे रहे हैं और हँसते भी जा रहे हैं क्योंकि इनको जिस चीज़ का आंसर नहीं आता है, जो क्वेश्चन इनको नहीं आता है तो ये हँसी में टाल दे रहे हैं दोस्तों। और बिटिया भी सब लोग छत पे हैं, हम भी छत पे हैं, बिटिया भी छत पे है, आप लोग देख सकते हैं पीछे सूरज डूबने वाले हैं, एकदम सूर्यास्त हो रहे हैं। तो बिल्कुल शाम का समय है ये, हम आपको सूर्यदेव के दर्शन भी करा देते हैं। ये देखिए, ये हमारे सूर्यदेव अस्त हो रहे हैं, जा रहे हैं ये नीचे की तरफ़ और कितना अच्छा लग रहा है सीन देख के। तो छत पे हैं हम लोग, ये शाम के छः, साढ़े छः बजे का सीन है। दोस्तों, हम लोग साढ़े छः बजे के करीब छत पे आए हैं तो मौसम काफ़ी सुहाना लग रहा था तो हम लोग यहीं पे बैठ गए हैं, बातचीत करने लगे हैं। जो हमारे पापड़ थे वो भी ढक के रख दिए गए हैं, छत पे ही रखे हैं।
अभी हम नीचे जाएँगे तो अपने साथ उतार के नीचे रख देंगे दोस्तों।